आपका हमारे चानल न्यूज ब्लाश्ट में स्वागत है अभी तक आपने हमारे चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर ले साथ में बेल आइकोन को दबाना ना बुले ताकि हमारे लेटे स्टूडियो की नोटिफिकेशन आप तब पहुचिए मिने डुता दू एक संब्स्राइब के अपने हम अपनी टरम्स पर बात करेंगे उनकी टरम्स पर नहीं बात करेंगे हौकिश वो हो रहे हैं हम रिसीविंग एंड पे हैं तो वो उनकी इस वक्त हाला आती हैं पहाँ पर उनकी तरह से अच्छे जस्चर्थ आएएं अगर आए अमिर्ट इस्तान पे भी मौर लेस उन्होंने वही बातें की हैं जो आप हम सारे करते रहते हैंगे बिलकुल हम अमन के खाँ हैं मर कुछ मुश्किलाग आदा है। आपनी टर्म्स पे बात करेंगे इंडिया के साथ या अखवानिस्तान पे जो अनुने काया जाए अमेरिका के साथ तो हमारे स्पोक्स परसन को मैं सुन रहा था उनको अनको अनको फूर्साब को जी के अनुने पैसे उन्होंने उमें दी है सारा यह वह स्टान से जिसके कायट आपनो रिटर्न दोनों साईट्स अगर इतनी सक्त हो चूकी हैं कि इंडिया भी फलेकषिबाल होने को चैर नहीं है reparagoing निहीं हम भी फलेक्सिबाल थार नहीं हुप तो इसका मतलब है जैसे हैं कि भ जहां के बन्याथ में आसे रहेंगे आर्मी चीघ साफ को अगे हैं हम दिखाएंगे जहां पर इंडिया को दिखानी चाहिए इंडिया दिखाए या किसी और तीसरे अर्बिट्रेशन हमें देखनी पड़ेगी जिस पर इंडिया अकसर आज नहीं होते वह चाइना को अर्बिट्रेशन के तौर पर लाएं या जैसे आज मुझे थोड़ी सी एक उमीद लगी है उनके ट्रम्प की बाद से जब उन्होंने काया कि पाकसान इंडिया की नुकलर वार ना हो जाए तो वो वो चीज है जिस पर पूरी दुनिया थोड़ी सी डर जाती है तो आपके लिए बेहतर तरीका यह होता है कि आप आप उसमें दर्म्यान में उसको उसको लेके हैं अमेरिकन्स को लेके हैं या चैनिस को के हैं या वटवर कोई और अरब कंट्री जो आपको बैठ के कर सकते हैं लेकिन इस स्टेटिड पूजिशन के साथ जो हमने ली हुई है कि अपनी हमारी टर्म्ज हैं वान टू तू त्री फॉर यह चार हमारी डिमांड साथ के बार में एक रेपूटिशन है अगेन अनलाइक मैनी अधर्स जो माजी में रहें कि यह प्रो यह जम्हुरियत यह आर्मी चीफ हैं आज उनका आना पार्लिमेंट में आफर करना पालिसी बनाएं बैठें बात करें मेरा खाल यह बहतरीन मौका है इनके लिए सियासद जवाब दे देंगे यह सारी कहने की बात आपने जगा पर ठीक है कौम को हम ठीक उठाए रखें लेकिन आपको ग्राउंड रियलिटीज भी देखनी पड़ेंगे अमेरिका ने 32 अरब डालर आपको दी हैं चार अरब डालर पाकस्तानी बेचते हैं वहाँ से इदर यहार सा पाकस्तान को नुकसान होगा और आप आप खुद कहारें कि उनका जुकाओ जो है इंडिया की तरह बढ़ गया विकाज कि आप अपना को डिस्टेंस करते जा रहे हैं आप चाइना के साथ ज्यादा होते जा रहे हैं अगर आप यह समझते हैं का लो चाइना जो है वो पर आप यह समय कि अगवानिस्तान के साथ तलोका ठीक करें जितनी मेनत हम सौध एरेबिया और उसको इरान पर फर्मा रहे हैं वो भी जरूर करें अतनी थोड़े सी हाफ मेनते आप इंडिया और अगवानिस्तान पर भी करें अमेरिकन के साथ चीजों को इतना दूर ना ल इनिशेटिव लिया, आर्मी चीफ को उन्हें रिक्वेस्ट की या लिख के भेजा एक कस्टोडियन आफ हाउस के तावर पर के आप आएं हमें ब्रीफ करें मेरा खले बड़ा बॉल्ड एक उनका जेस्चर था यह जुरत सपीक राजया सादिक नहीं कर सकता था यह सी अप्रिशेट करना चाहिए कि पूरा उन लोग उने बैठ के इसको प्लाइन किया और उसको एक्जिक्यूशन की है बहुत कम लोगों को पता होगा यह जो यह सुप्रेमेसी आफ पार्लिमेंट की बात करते हैं जै कि रज़र अपानी साब ने इसी तरह का खात शबाश श्र चीफ ने सेनिट में आके वहां सेनिट से बात करने से खिताब करने से ब्रीफिंग देने से इंकार कर दिया था शबाश श्रीफ साब जी यह मैं आपको आपको रेकड़ पर कह रहा हूँ और रीजन क्या बताई कही थी कि अठारवी तरमीम के बाद हम सूबे आपको आर्मी के यह पॉलिटेक्स के रोल पर क्रिटिसिजम करते रहते हैं सबसे पहले आकर किसने खिताब किया है आप इनिशेटिफ तो ले ना शबाश श्रीफ ने इंकार किया हुआ है सार कि मैं नहीं आता और नहीं आए शबाश श्रीफ वो जिसकमा कहते हैं कि हम पार्लिमें दिन महीने बाद आना पड़ेगा और नवाजरी साब फिर भी नहीं आए ये अब ये होती है यहाँ पर इनिशेटिव लेने वाली बाद शार अशार दस्तूर को जो बनाई विया सेनट के अंदर पारलिमान में रज़ार अरबानी साब उनको उस दोरे पे भी ले जिसकी बड करता रहे कहता रहे कि हज़ूर पालिसी बनाए हमें गाइड करें ये नहीं बनाएंगे क्योंकि इनको मुका मारने के लिए सर जी एक चाहिए कि अपनी तमाम गलतियों का मलबा हमने डालने की जी पर जो पंचिंग बैग होता है कि और कुछ न मिले घुसा निकालो हमारा ल ये मुशाइद उलाखान साब ने पूछा है मतलब आप एक विफाकी वजीर हैं आपको ये सवाल कैबिनेट मीटेंग में एसन अकबाल से पूछना चाहिए था आर्मी चीफ से नहीं बन था आप अपना हम पार करके आते आप बहुत बड़ा मौका था सारी इनके पास आर् ये सार कांड़े हैं सार इस ये उप्यार हों अमर साब अगर ईसन अकबाल साब को नहीं पता कि बीस जिनूंँ में बीस चाहें पटी हम इनको जाय कि सिखर्ट küçük espe लेना चाहिए तो जिना असके बाद एसन इकबाल से अस्तिफा लेना चाहिए था आपको इंटैलीजिजेंस बियोरो वजीर आजमी लगाते हैं आपको उसने नहीं पताया इसे इंटेलिजेंस बियोरो ने बीस जिनों में को खाना को निकलाते हैं तो पिर ऐसे निकबाल से स्थीफ आले हैं आज अगर मुशाहिद अला कहां साब अपना पूरा हूंवर करके आये होते हैं और इनको इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स हैं आपको याद हैं ड्रइबासी का कई नो में ऑपइस पाराने के दियों में काम ता आप तैपे सुना दिभी ती आपने महां पे आपको अस्तीफ dari mona saab को उन्हों को इस्तहाल के ता नावाज श्रीफ साहर ने आज तो बेधनी मौकत था जनाब उस्वर डी जी आये सही का आप कह रहे थे जहिर और इस्वाम अबासी साथ पीछे थे ते आज आर्मी चीफ ने का जी आप सापत कर दे मैं सिवाद देने को त्यार हूँ ये तो हकोमत ने बहुत बड़ा आज उन्हों मिस किया है अगर इनकी हकोमत को ये नह उससे पहले जिसना से अद्विया के खिलाफ उन्होंने अपना महास गर्म किया है क्लासा साथ हमारे पस बड़े अच्छे क्लिप्स मौजूद है दो आपको पहले जरा हम माजी की तरफ लेके चलते हैं नवाज श्रिफ साथ को खुद घर वे जा गया तो उनका क्यार वाई सुपरीम कोर्ड को घालबन थेराते हैं वो ऐसी ह्गूमत को थेराते हैं जो सुपरीम कोर्ड रीम कोर्ड को हम हों हूँ या माजुदा गअर्मध कोई है इसकि समझ नहीं आती एक वजिरादम या आपका दूसरा भी जाएगा थे तीसरा आएम आर्स वाउब कर्का कंप्ल अब नब जगे नवाज श्रिफ साब खुद गर गाए हैं अब उनका क्या बियान या क्या वो कह रहे हैं वो भी आपको सनाते वापिस आंगे इस पर डिपेट करें यानि मुझे तो राई पे फारग कर दिया गया है नाहिल करार दे दिया गया है और एक जो पहाड है उसको बचा लिया गया है ये दोरे मेयार और ये इनसाफ का खून ये नहीं चलेगा